मोस्ट वेलकम स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Dj Sir पर। यदि बोर्ड एग्जाम में ना चाहते हो रोना, यदि बोर्ड एग्जाम में ना चाहते हो रोना, तो Dj Sir चैनल के वीडियो को ना छोड़ना। मोस्ट वेलकम स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज का ये सेशन class 12th के समाजशास्त्र के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट important है। उनके लिए ब्रह्मास्त्र की तरह कार्य करेगा स्टूडेंट्स, क्योंकि यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं मोस्ट important अति लघु उत्तरीय प्रश्नों की सीरीज के बारे में। यूपी बोर्ड के वो विद्यार्थी जो कि समाजशास्त्र को लिए हुए हैं वो वीडियो में एकदम अंत तक बने रहेंगे और वीडियो उनको तो छोड़ना ही नहीं है। और एक भी लेक्चर अगर आप लोगों ने छोड़ा स्टूडेंट्स तो आप समझ लीजिए कि बहुत बड़ा नुकसान अपना करते हैं। तो वीडियो को आप लोग को नहीं छोड़ना है और स्किप तो एकदम ही नहीं करना है, ठीक है। ये मेरी एक शर्त को मानकर चलिएगा, इस लेक्चर को पूरा क्लास करिएगा स्टूडेंट्स, और निश्चित तौर पर ये पूरा का पूरा जो है सेशन आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। और एक बात मेरा और सुन लीजिएगा कि Dj Sir चैनल का लेसन अगर देखेंगे वीडियो आप आधा तो ये बन जाएगी आपके लिए बाधा, क्योंकि आप लोग के लिए मोस्ट important प्रश्नों की सीरीज तो पहली बात तो आपको छाट कर मोस्ट important दिया जा रहा है। अगर उसमें भी आप नाटक करें कि नहीं मैं इतना नहीं इतना ही पढ़ूंगा, तो समझ लीजिए आप अपने साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, अपनी भविष्य के साथ आप खिलवाड़ कर रहे हैं, तो लापरवाही बिल्कुल भी आपकी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तो चलिए इन सभी, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग पूरा का पूरा लेसन रेगुलरली स्टडी करेंगे कंटिन्यूअसली, और 10 से 15 दिनों का जो समय बचा हुआ है उसका भरपूर लाभ उठाएंगे। मौलिक अधिकार का क्या अर्थ है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। फंडामेंटल राइट्स क्या होता है जैसे देखा जाए मौलिक अधिकार जिसे हम लोग कहते हैं मौलिक अधिकार। पहले तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जाइए, ये बताइए कि मौलिक अधिकार किसके संविधान से लिया गया है, यानी भारत के संविधान में जो जोड़ा गया मौलिक अधिकार को वो किस देश के संविधान से लेकर जोड़ा गया है। देखिए यहाँ पर जब हम लोग पढ़ते हैं तो इसे सरल भाषा में समझे तो देखिए मौलिक अधिकार वे अधिकार होते हैं जो व्यक्ति के जीवन के लिए मौलिक एवं आवश्यक होने के कारण, देखिए मौलिक एवं आवश्यक होने के कारण संविधान के द्वारा नागरिकों को प्रदान किए जाते हैं। कहने का मतलब क्या है, व्यक्ति क्या होता है, जिसमें व्यक्ति के जीवन के लिए जो भी मौलिक और आवश्यक बातें होती हैं वो संविधान के द्वारा नागरिकों को, प्रत्येक नागरिकों को प्रदान की जाती है, ठीक है, जिसे हम लोग मौलिक अधिकार के अंतर्गत देखते हैं। तो ये पहला प्रश्न आप लोग का समाजशास्त्र का हो जाएगा मौलिक अधिकार से। और डिस्टेंस यहाँ पर देख रहे हैं, जो नंबर दिख रहा है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट नंबर है, 950 690 227। तो इस नंबर से व्हाट्सएप मैसेज करके ग्रुप को ज्वाइन जरूर कीजिएगा और Dj Sir चैनल का भरपूर लाभ उठाइएगा। तो पहला ही प्रश्न क्या है समाजशास्त्र का मौलिक अधिकार से। अब बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर कंटेंट में दूसरे इंपॉर्टेंट प्रश्न की ओर। देखिए मौलिक अधिकार के बारे में हम लोग और बात करें अगर तो देखिए कहाँ से लिया गया है ये। अगर मोस्ट इंपॉर्टेंट देखिए लिसन्स बात करें हम लोग तो देखिए जो मौलिक अधिकार के बारे में अगर बात करें तो देखिए भाग 3 है, यानी संविधान के भाग 3 में देखिए लिसन्स जो अनुच्छेद कहाँ 12 से 35 तक की जो बातें लिखी गई हैं, यानी मौलिक अधिकार के भारत के संविधान में भाग 3 में देखा जाए तो अनुच्छेद कहाँ से कहाँ तक, 12 से 35 तक।
वर्णित भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए वे अधिकार हैं जो सामान्य स्थिति में सरकार द्वारा सीमित नहीं किए जा सकते हैं और जिनकी सुरक्षा का प्रहरी जो है वो सर्वोच्च न्यायालय होता है। क्या होता है डिस्टेंस? कौन होता है? सर्वोच्च न्यायालय होता है, ठीक है ना। तो अगर सरकार कभी भी इसके विरुद्ध अगर काम करती है तो तुरंत जो होता है सर्वोच्च न्यायालय उसमें अपना हस्तक्षेप निश्चित तौर पर करता है, ठीक है दोस्तों। तो मौलिक अधिकार के ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, अनुच्छेद 12 से 35 तक का। और ये संविधान के किस भाग में शामिल किया गया? भाग 3 में किया गया, ठीक है। ये तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा आप लोग, भाग 3 में इस बात को शामिल किया गया है। जब बढ़ते हैं देखिए यहाँ पर हम लोग अगले प्रश्न की ओर, तो देखिए पंथ निरपेक्षता से आप क्या समझते हैं? सभी प्रश्नों को अगर आप लोग देखेंगे तो आप लोग खुद कहेंगे कि हाँ, जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज शामिल की गई है सभी के सभी जो प्रश्न हैं वो एक से बढ़कर एक है। देखिए पंथ निरपेक्षता से आप क्या समझते हैं? आप लोग जानिए पंथ निरपेक्षता और धर्म निरपेक्षता क्या होता है, इसके बारे में एक बार में कमेंट बॉक्स में लिखिए जरूर उत्तर, ठीक है डिस्टेंस। देखिए पंथ निरपेक्ष राज्य से आशय क्या होता है? राज्य की दृष्टि में सभी पंथ जो होते हैं वो समान होते हैं। सभी पंथ क्या होते हैं? एक समान होते हैं। और पंथ एवं दर्शन के आधार पर किसी राज्य किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं करेगा, ठीक है। तो पंथ निरपेक्षता की बात की गई है, ठीक ना। तो पंथ निरपेक्ष राज्य से आशय क्या होता है? राज्य की दृष्टि में सभी पंथ क्या हैं वो समभाव है, समान भाव से हैं, समान रूप से हैं वो, ठीक है। और पंथ एवं दर्शन के आधार पर राज्य किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव कभी भी नहीं करेगा। तो ये हो जाता है डिस्टेंस पंथ निरपेक्षता, ठीक है। ये जो दूसरा प्रश्न है ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों में एक हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज में लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर। और याद रखिएगा ये सभी के सभी जो प्रश्न है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट और निश्चित तौर पर आपकी बोर्ड एग्जामिनेशन में जरूर पूछे जाएंगे। तो इन प्रश्नों को एक बार आप लोग रिवीजन, एक बार क्या बार बार देख लीजिएगा डिस्टेंस, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज आप लोगों के लिए तैयार की गई है और बहुत ही परिश्रम से ये कंटेंट आप लोगों के लिए बनाया जाता है, ठीक है दोस्तों। ऐसा नहीं कि किताब वगैरह के लिए लिया जाए, कोई पार्टिकुलरली मैंने कोई कंटेंट लिया तो कंटेंटों को बनाना पड़ता है पूरे। मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज का कलेक्शन करता हूँ, पूरी स्टडी किया जाता है, उसके बाद मैं वहाँ पर फिर इसको पूरा पूरा रिटर्न आप लोग को लिखा जाता है, अपनी भाषा में लिखकर पूरी तरीके से आप लोग को सरल भाषा में समझाने का प्रयास किया जाता है। तो एक कंटेंट बनाने में बहुत परिश्रम लगता है, तो उसमें आप लोगों की इसकी सार्थकता तभी सिद्ध होगी जब इसे आप दूर तक फैलाएंगे और Dj Sir Channel को भी एक ब्रॉड लेवल पर पहुंचाएंगे। तो डिस्टेंस कुछ भी नहीं करना है, जाइए फटाक से शेयर वाले बटन पर और इसे कर दीजिए अपने क्लासमेट पर शेयर। चलिए, क्योंकि Dj Sir का कहना है इस Channel से स्टडी के साथ ही साथ इस Channel का लिंक भी अपने क्लासमेट पर शेयर करते रहना है। भारत में किसे अल्पसंख्यक समुदाय कहा जाता है? भारत में किसे अल्पसंख्यक समुदाय कहा जाता है? देखिए बात हम लोग करने जा रहे हैं यहाँ पर अल्पसंख्यक समुदाय की। अगर देखा जाए जो भी अल्पसंख्यक समा विभाग जो बनाया गया तो उसके आधार पर देखा जाए तो विभाग के अनुसार भारत सरकार राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम, देखिए राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम जो आया हुआ था कब, उन्नीस सौ बानवे में, के अंतर्गत जो शामिल किया गया, देखिए मुस्लिम हो गए, उसमें सिख हो गए, ईसाई हो गए, बौद्ध हो गए, फारसी हो गए, तो इन्हें क्या कहा गया? अल्पसंख्यक समुदाय कहा गया। क्या कहा गया है? अल्पसंख्यक समुदाय के रूप में अधिसूचित किया गया है, मतलब इनको चिन्हित किया गया, ठीक है। किनको किनको? मुस्लिम, सिख, ईसाई और बौद्ध एवं साथ ही साथ पारसी धर्म वालों को। और एक बात और, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम के अंतर्गत ये बात की गई है और ये अधिनियम कब आया हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में। ये बात तो हो गई डिस्टेंस की अल्पसंख्यक की बात हो गई। तो अल्प अल्पसंख्यक के बारे में देखिए बात करें अगर, तो अल्पसंख्यक क्या होता है? संस्कृत, देखिए अल्पसंख्यक क्या होता है डिस्टेंस, यहाँ पर जो अल्पसंख्यक है संस्कृत के दो शब्दों, ये बात याद रखिएगा थोड़ा सा अर्थ के रूप में समझने के लिए और आसानी रहेगा आप लोग के लिए। अल्पसंख्यक शब्द देखिए संस्कृत आया ना शब्द, दो शब्दों अल्प यानी थोड़ा या कम, संख्या यानी एक सामासिक शब्द का अर्थ। तो दूसरे समूहों की तुलना में कम संख्या का होना, यानी दूसरे समूहों की तुलना में किसी समूह की संख्या का कम होना, यानी कम होना, कम संख्या में उनका होना, ये कहलाता है आप सभी लोगों का क्या? अल्पसंख्यक। नाम से ही पता चल रहा है अल्प, अल्प मतलब कम हो संख्या, जिनकी संख्या कम हो। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए बढ़ते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज में। अब हम लोग प्रश्न संख्या चार की ओर। देखिए चौथा हम लोग का प्रश्न क्या है, जातिवाद क्या है? बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, जातिवाद क्या है? देखिए जाति व्यवस्था या जातिवाद कहा जाए तो एक जात के लोगों की उस भावना को कहते हैं जो अपनी जाति विशेष के हितों की रक्षा के लिए अन्य जातियों के हितों की अवहेलना करते हैं। अवहेलना करते हैं मतलब एक तरीके से क्या करना कि एक दूसरे को नीचा दिखाने की बात करते हैं। जैसे पार्टिकुलरली क्या होता है, कंपेरिजन करते हैं तो जो वो दिखाया जाता है तो लोगों के बीच में वो तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है, नहीं तो भैया हमारे में ये होता है, हमारे अपने ये नहीं होता है, तो अवहेलना करना है। और इस भावना के आधार पर एक जाति के लोग अपने स्वार्थ के लिए क्या होता है, स्वार्थ के लिए, अपने लाभ के लिए, अपनी जाति श्रेष्ठता के लिए अन्य जाति या दूसरे जाति के लोगों को नीचा दिखाने के लिए कार्य करते हैं। तो इस पार्टिकुलरली वर्क जो होता है जब ऐसे, तो उसे ही हम लोग बोलते हैं जातिवाद या जाति व्यवस्था। ठीक है दोस्तों, तो ये महत्वपूर्ण रहेगा। और स्टार्टिंग में अगर देखा जाए तो देखिए ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र के बेस पर जो विभाजन किया गया था, अब लेकिन क्या है, ब्राह्मण में भी देखेंगे तो कितने भाग हैं, क्षत्रिय में भी देखेंगे तो कितने भाग हैं, वैश्य में भी देखेंगे तो कितने भाग हैं और शूद्र में भी देखेंगे तो कितने भाग हैं। तो चार वर्णों में देखिए डिस्टेंस बढ़ा हुआ था, अब चार वर्णों से देखिए सभी में एक एक में कितने भाग हो चुके हैं। चलिए बढ़ते हैं यहाँ पर हम लोग प्रश्न संख्या पांच की ओर। पांचवा देखिए हम लोग का प्रश्न क्या है, मोस्ट important प्रश्न है डिस्टेंस, और ये प्रश्नों की सीरीज बहुत ही मोस्ट important प्रश्नों की सीरीज है। इन प्रश्नों में एक भी प्रश्न छोड़िएगा नहीं डिस्टेंस, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा। सामुदायिक पहचान कैसे बनती है, प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। पांचवा प्रश्न, सामुदायिक पहचान कैसे बनती है। देखिए दोस्तों, सामुदायिक पहचान के बारे में बात करें तो जन्म तथा अपनापन पर आधारित होता है।
न कि किसी अर्जित योग्यता पर। देखिए सामुदायिक पहचान जो होती है वो क्या होता है, जन्म और अपनापन पर आधारित होता है, न कि कि कोई अगर योग्यता को अर्जित कर लिया तो उसके बेस पर सामुदायिक पहचान बनता है अथवा उपलब्धि के आधार पर। तो कहने का मतलब क्या है, जो भी व्यक्ति है सामुदायिक पहचान का मतलब हो गया जन्म तथा अपनापन पर आधारित होता है, न कि किसी अर्जित योग्यता अथवा उपलब्धि के आधार पर। इस प्रकार की पहचान प्रदत्त कहलाती है, अर्थात ये जन्म से निर्धारित होती हैं तथा संबंधित व्यक्तियों की पसंद अथवा नापसंद इसमें शामिल नहीं होती है। तो इसे ही हम लोग बोलते हैं क्या डिफरेंस, सामुदायिक पहचान, क्रिया फैलाने का सामुदायिक पहचान। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अब आगे प्रश्नों में और देखते हैं अन्य प्रश्नों को। देखिए नेक्स्ट हम लोग का प्रश्न क्या है, यहाँ पर प्रश्न संख्या छह की ओर बढ़ रहे हैं। देखिए हम लोग का छठवां जो प्रश्न है ये भी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों में रहेगा आप लोगों का, छोड़िएगा नहीं प्रश्नों को। भारत में विकलांग लोगों की प्रमुख समस्याएं क्या है? भारत में विकलांग लोगों की प्रमुख समस्याएं क्या है? देखिए डिस्टेंस क्या कहने का मतलब है, आवश्यक सुविधा से दूरी। आवश्यक जो सुविधाएं इनको मिलनी चाहिए इनसे इनकी दूरी है। मतलब जो व्यवस्थाएं दिव्यांगजनों को मिलनी चाहिए, देखिए दिव्यांग वर्ड इनके लिए कितना बेहतर वर्ड निकल कर आया वर्ड दिव्यांगजन, तो यानी दिव्य जो लोग हैं, जनों की सर्वाधिक समस्या देखिए क्या होता है, उनकी स्वास्थ्य वाली बात हो गई, रोजगार सुविधा से दूरी है जो उन्हें और अधिक सुभेद्य बनाती है। सुभेद्य का मतलब कि देखा जाए तो इन समुदाय के इन वर्गों का अवहेलना हो जाता है, यानी स्वास्थ्य उनको सुविधा, रोजगार सुविधा से वो दूर रहते हैं, जो उन्हें और अधिक सुभेद्य बनाती है। सामाजिक देखिए बहिष्कार, दिव्यांग जनों को सामाजिक बहिष्कार का सामना भी करना पड़ता है। तो ये भी देख, देखा जाए तो ये सभी जो समस्याएं हैं मुख्य रूप से जो विकलांग जनों को झेलनी पड़ती है, या जिन्हें जो वर्ड दिया गया है अब दिव्यांगजन, तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण ये सराहनीय विचारधारा दृष्टिकोण है। नमन है ऐसे विचारधारा को, ऐसे दृष्टिकोण को कि समाज में ऐसे वर्ग के लोग भी सामने निकल कर आए और अपनी अपनी प्रतिभा से प्रभावित भी करते हैं लोग। सीमांतीकरण का क्या अर्थ है? देखिए दोस्तों यहाँ पर बात करने जा रहे हैं हम लोग अब यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न में सीमांतीकरण। देखिए मीनिंग ऑफ मार्जिनलाइजेशन, ठीक है ना, मार्जिनलाइजेशन क्या होता है इसके बारे में हम लोग को बात करना है। सीमांतीकरण देखिए दोस्तों अगर बात किया जाए सीमांतीकरण के बारे में तो यह प्रक्रिया क्या होता है, नकारात्मक होता है। क्या होता है? नकारात्मक होता है, ठीक है, जिसके द्वारा विभिन्न आधारों पर कुछ विशेष समूह अथवा समुदाय अपने समाज की सामाजिक आर्थिक धारा से दूर होने लगते हैं। परंपरागत भारतीय समाज में अनुसूचित और पिछड़ी जातियों को विभिन्न अधिकारों से वंचित रखना उन्हें सीमांतीकरण की स्थिति को प्रकट करता है। मतलब कुछ व्यवस्थाएं जो हो गई परंपरागत भारतीय समाज में जो है तो अनुसूचित जातियां जैसे क्या हो गया, जैसे कहा है कुछ मंदिरों में हो गया, पठन पूजन, पठन पूजन की बात हो गई, वहां नहीं जाना, यहाँ नहीं जाना, यहाँ ये काम नहीं कर सकते, वहां वो नहीं कर सकते, तो ये प्रक्रिया नकारात्मक है।
सीमांत कर दिया गया, उनको मतलब एक बांध दिया गया, सीमित कर दिया गया, सीमित क्षेत्र में रख दिया गया, तो उसे ही हम लोग सीमांतीकरण कहते हैं, ठीक है ना, मार्गिनलाइजेशन बोलते हैं उसे। क्या बोलते हैं? मार्गिनलाइजेशन। और ये जो डिस्टेंस पॉइंट टॉपिक है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्नों में एक रहेगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज में। अब हम लोग नौवें प्रश्न की ओर और ये भी प्रश्न जो है बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सामाजिक बहिष्कार का क्या अर्थ होता है? सामाजिक बहिष्कार, सामाजिक बहिष्कार का देखिए अगर देखा जाए तो सामाजिक बहिष्कार, सामाजिक अपवर्जन या बहिष्कार क्या होता है? सामाजिक बहिष्कार वह तौर तरीके जिनके जरिए किसी व्यक्ति या समूह को समाज में पूरी तरह घुल मिलने से रोका जाता है, नहीं समाज से दूर कर देना, क्या कर देना, समाज से बाहर कर देना, सामाजिक बहिष्कार हो जाता है। समाज में पूरी तरह घुल मिलने से क्या किया जाता है, उसको रोक लिया जाता है, रोक दिया जाता है, क्या कह दिया जाता है, रोक दिया जाता है। वह अलग या पृथक रखा जाता है, अलग या पृथक रखा जाता है, तो ये होता है सामाजिक बहिष्कार। यह उन सभी कारकों पर ध्यान दिलाता है जो व्यक्ति या समूहों को उन अवसरों से वंचित करते हैं जो अधिकांश जनसंख्या के लिए खुले होते हैं। तो कहने का मतलब क्या है, सामाजिक बहिष्कार के तौर पर ये बातें होती हैं, तो उन कारकों पर ही विशेष रूप से लेकर बातें होती हैं। और ये important प्रश्न रहेगा आप लोगों का, समाजशास्त्र के दृष्टिकोण से बहुत ही मोस्ट important प्रश्न है। जाति क्या है, जाति को परिभाषित कीजिए। देखिए जाति का अगर देखा जाए वास्तविक अर्थ तो एक सामाजिक समूह के रूप में लिया जाता है, जिसमें यह एक ऐसा सामाजिक समूह है जिसकी सदस्यता जो होती है वो जन्म से निर्धारित होती है, ठीक है ना। तो ये क्या होता है, इसमें जाति का वास्तविक अर्थ जो होता है एक सामाजिक समूह के रूप में लिया जाता है। यह एक ऐसा सामाजिक समूह है जिसकी सदस्यता जन्म से ही निर्धारित होती है, तो उसे ही हम लोग जाति बोलते हैं। तो डिस्कस ये रहे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज जो 10 आप लोगों के साथ डिस्कस किया गया, और उससे भी महत्वपूर्ण चीज़ है ये नंबर आप लोगों के लिए जो स्क्रीन पर दिख रहा है आप लोगों के लिए। तो जाइए 950 690 285 7 नाम के नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करिए और ये सभी जो लेक्चर वगैरह जो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूँ इन सभी का आप Pdf वगैरह भी प्राप्त कर सकते हैं उस नंबर से जुड़कर। तो डिस्कस खुद भी लाभ उठाइए और दूसरों को भी उस नंबर से लाभान्वित जरूर कीजिए। जल्दी मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय भारत। और आज का ये महत्वपूर्ण अति लघु उत्तरीय प्रश्नों का सेशन आप लोगों को कैसा लगा इसके बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और किन प्रश्नों के, किन विषयों के, किन प्रश्नों पर आप लोग को डाउट है कमेंट बॉक्स में हमें नियमित रूप से अपडेट करते रहिए। उसके साथ ही साथ व्हाट्सएप से भी हमें अपडेट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।